नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. पिछले वीडियो में हमने जाना कि हथेली में कौन-कौन से पर्वत कहाँ पर स्थित होते हैं। आज हम उन पर्वतों का फल क्या होता है और उसका क्या महत्व होता है ये बताएंगे। हाथ की रेखाओं और उभरे हुए भावों का बहुत महत्व होता है जो कि पर्वत कहलाते हैं। इन्हीं पर्वतों के द्वारा हम उस जातक के स्वभाव और विशेषताओं को भी मालूम कर सकते हैं। इससे पहले सबसे ज़रूरी बात, अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कमेंट में जय माता दी लिखिए, कमेंट ज़रूर कीजिए, इससे हमारा हौसला बढ़ता है। अब आइए बताते हैं हम पर्वतों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं चंद्र पर्वत की। मणिबंध से ऊपर और हथेली के बाएं हाथ के नीचे का क्षेत्र चंद्र क्षेत्र कहलाता है। चंद्र पर्वत वाले व्यक्ति कल्पनाशील, संवेदनशील, कवि, कलाकार और सौंदर्य प्रेमी साहित्यकार होते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि पर्वत जितना उन्नत और उठा हुआ होता है वो उतना ही अच्छा होता है। अगर उंगली से दब जाए, कोमल हो तो ये मध्यम होता है और दबा हुआ पर्वत क्षेत्र अच्छा नहीं माना जाता। अगर किसी की हथेली में कोई पर्वत बन ना रहा हो, ये उस ग्रह के प्रभाव को एकदम नष्ट करने वाला होता है। चंद्र का पर्वत आपके मानसिक चिंताओं के बारे में भी बताता है और ये भी बताता है कि आपकी बुद्धि कितनी चंचल होगी और कितने सात्विक स्वभाव के आप होंगे। इस क्षेत्र में कोई रेखा अगर शुक्र पर्वत तक पहुंच गई हो तो आपके विदेश यात्रा के भी योग बनते हैं। इसी प्रकार इस क्षेत्र में यदि मंगल का सेकंड भाग यानी कि मध्यम मंगल तक पहुंचने वाली जो रेखा होती है वो विदेश यात्रा का योग भी बनाती है। अब बात करें हम मंगल के पर्वत की, तो जो गुरु के पर्वत के नीचे और बुध और चंद्र के क्षेत्र के बीच में जो पर्वत होता है वो मंगल का पर्वत कहलाता है, जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं। मंगल का प्रथम भाग भौतिक और द्वितीय भाग मानसिक स्थिति को दर्शाता है। मंगल का सामान्य गुण बल, साहस, निर्भरता आदि होता है। रक्त को उत्तेजित करता है मंगल। ऐसे व्यक्ति कठिनाई से विचलित नहीं होते, आलोचना सुनना पसंद नहीं करते, जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, दृढ़ स्वभाव के होते हैं। अति विकसित क्षेत्र उग्र स्वभाव का प्रतीक होता है। अगर आपका मंगल का क्षेत्र ज़्यादा उभरा हुआ है तो ये आपके उग्र स्वभाव को प्रदर्शित करता है। द्वितीय मंगल वाले व्यक्ति बुद्धिमान, मेधावी तथा वैज्ञानिक होते हैं।
बुध के क्षेत्र की बात करें तो कनिष्ठा उंगली के नीचे के उभरे हुए भाग को बुध क्षेत्र कहते हैं। बुध का स्वभाव दृष्टि सजग रखने वाला होता है। बुध क्षेत्र में अगर बुध पर्वत अधिक उभरा हुआ होता है तो ऐसे व्यक्ति यात्रा बहुत करते हैं। ऐसे व्यक्ति की जो बोलने की शक्ति होती है, वाक शक्ति होती है, बहुत प्रखर होती है, बोलने में बहुत चतुर होते हैं। उनका मन अस्थिर होता है। व्यापार व्यवसाय में ये पर्वत बहुत लाभ दिखा दिलाता है। इस पर्वत पर खड़ी तीन रेखाएं हों तो व्यक्ति डॉक्टरी के क्षेत्र में बहुत यश पाता है। दबा हुआ पर्वत विवेकहीनता को प्रकट करता है। अब गुरु के पर्वत की बात करें तो तर्जनी के मूल के नीचे वाला भाग गुरु पर क्षेत्र कहलाता है। अगर किसी के हाथ में गुरु का पर्वत उभरा हुआ होता है तो वो व्यक्ति उत्साह और स्वतंत्र प्रवृत्ति और आदर्शवादी विचारधारा का होता है, बहुत व्यवहारिक होता है। ऐसे व्यक्ति विवेक और बुद्धि का उपयोग खूब करते हैं। शासन, धर्म गुरु, शिक्षक और उद्योग में निपुण होते हैं। अधिक उभरे हुए पर्वत वाले व्यक्ति घमंडी और खुद के सामने दूसरों को तुच्छ समझते हैं। अगर पर्वत दबा हुआ हो तो व्यक्ति को निम्न स्तर के कार्यों में उलझने वाला माना जा सकता है। अब शुक्र के पर्वत की बात करें तो अंगूठे के मूल से जीवन रेखा तक फैले हुए ऊंचे गद्दीदार मांसल भाग को शुक्र कहते हैं। पर्वत ऊंचा हो तो व्यक्ति का स्वास्थ्य, सौंदर्य, प्रेम, संतान सुख में मदद मिलती है। ऐसे व्यक्ति दयावान, कला, संगीत प्रेमी होते हैं। अति विकसित पर्वत व्यक्ति के प्रेम संबंधों को संकेत करता है। स्पष्ट समतल पर्वत व्यक्ति में आध्यात्मिकता की तरफ झुकाव बताता है। पर्वत स्त्री के हाथ में बहुत उभरा हो तो अधिक कामुक होने का प्रतीक होता है। अब शनि पर्वत की बात करें तो मध्यमा के मूल से हृदय रेखा तक फैले हुए क्षेत्र को शनि पर्वत कहते हैं। शनि पर्वत अगर उभरा हुआ हो तो व्यक्ति एकांत प्रिय, भाग्यवादी, गंभीर, दूरदर्शी, आध्यात्मिक और परिश्रमी होता है। ऊंचे शनि पर्वत वाले गंभीर स्वभाव के होते हैं। अगर उन्हें प्रतिफल ना मिले तो ज़्यादा चिढ़ जाते हैं। शंकाशील स्वभाव के कारण पारिवारिक व्यक्ति के साथ संबंध स्थापित नहीं कर पाते। अधिक उभरे हुए पर्वत व्यक्ति को उदासीन, आध्यात्मवादी और दार्शनिक बनाता है। अगर सूर्य के पर्वत की बात करें तो अनामिका के नीचे का मांसल क्षेत्र सूर्य पर्वत कहलाता है। अगर ये समान उभरा हुआ हो तो व्यक्ति दार्शनिक, बौद्धिक, विद्वान, लेखक, वक्ता, धर्मगुरु होता है और यदि सूर्य क्षेत्र दबा हुआ हो तो मंदबुद्धि और ख्याति विहीन होता है।
ऐसे व्यक्ति कुछ भी कर ले उन्हें यश की प्राप्ति नहीं होती। सूर्य पर्वत के क्षेत्र यदि तीन खड़ी रेखाएं हों तो उन्हें अत्यंत शुभ माना जाता है। सूर्य पर्वत पर आड़ी रेखाओं को अच्छा नहीं माना जाता, ऐसी दशा अस्वस्थता को प्रकट करती है। हथेली पर राहु और केतु का दबा हुआ क्षेत्र अच्छा नहीं माना जाता, जबकि ये अगर जितना उभरा होता है, मणिबंध पर केतु की रेखाएं जितनी स्पष्ट होती हैं, व्यक्ति का जीवन उतना ही अच्छा होता है। हथेली के बीचों बीच अगर राहु का जो गड्ढा होता है गोल, वो गहरा ना होके उभरा हुआ हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। जानकारी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।